मावल इलाके के दोस्त। बारह मावल इलाका है जहाँ पर देशमुख अपनी वतन वतनदारी संभाले बैठे थे। इन्हें अपनी वतनदारी और जागीरदारी का बड़ा लालच था। वो वतनदारी के लिए आपस में लड़ा करते थे। इन लड़ाइयों में मराठों की ताकत फजूल ज़ाय हो रही है, इसका शिवाजी महाराज को शदीद एहसास था, क्योंकि शिवाजी महाराज समझ गए थे जब तक हम मुत्तहिद नहीं होंगे तब तक हम कमज़ोर रहेंगे। इसलिए वो देशमुखों के गांव जाते, इनसे मिलते और इनके दिलों में स्वराज के मकसद को उजागर करते। मोहब्बत और शफ़क़त से इन्होंने देशमुखों को अपना हम ख्याल बना लिया। कुछ लोगों ने ज़बरदस्त मुखालफत की, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि अच्छे कामों में बहुत से लोग ऐसे भी होते हैं जो मुखालफत करते, मुखालिफ होते, लेकिन शिवाजी महाराज ने किसी ना किसी तरह इन्हें भी स्वराज की अहमियत का एहसास दिलाया। मराठों के आपसी झगड़ों को ख़त्म किया। हर कोई शिवाजी महाराज का एहसान मानने लगा। देशमुखों की जमात शिवाजी महाराज की फर्माबरदारी करने लगी और मावल इलाके में स्वराज की तहरीक तेज़ी से फैलने लगी थी।